क्योंकि मैं पिछले तीस बत्तीस सालों से इंडस्ट्री में आप सब लोगों के बीच काम कर रहा हूँ और कई सारी फिल्में बनाई, सस्पेंस थ्रिलर, एक बंगले के अंदर जा रहे हैं लोग मर रहे हैं बारी बारी से करके, ऐसी कई सारी फिल्में मैंने की। उसके बाद इन सब चीज़ों से मेरा दिमाग उलझ गया। मुझे लगा ये तो भेड़ चाल है, इस भेड़ चाल से अलग निकल कर कुछ काम करना चाहिए मुझे, कुछ देश के लिए, समाज के लिए। पैसा वही लगता है, संसाधन वही लगते हैं, चीज़ें वही लगती हैं, लेकिन रिजल्ट्स वही भीड़ में खड़े हो जाने वाली होती हैं। जहां पर हर साल बारह हजार फिल्में बनती हैं, उसमें एक आपकी भी रहती है। इस मकसद को लेकर, और दूसरी बात है कि कुछ सिनेमा का
और इतने सारे एक्टर्स हैं, सवाल तो I am sure बहुत सारे होंगे मगर उससे पहले मैं चाहूँगा वसीम रिज़वी जी, आप इससे पहले हमारे मीडिया कुछ सवाल करें, आप कुछ कहना चाहेंगे about this film that's releasing on thirtieth August.
जी,
अभी आप लोगों के बीच में एक बहुत बड़ा मुद्दा चला था शाहजहां शेख का, सबने देखा और कई दिन आपकी मीडिया पर वो हावी रहा। हमारी फिल्म में शाहजहां शेख जैसा ही एक character।
Back behind the scene मेहनत की, मगर सर जब प्रोजेक्ट शुरू कैसे हुआ और आज जब ये प्रोजेक्ट जो है रिलीज की कगार पे है, तो आज कैसा महसूस कर रहे हैं आप? Please share everything about it.
Thank you. मैं यहाँ पर मौजूद सारे मीडिया भाइयों को uh, शुक्रगुजार हूँ उनका कि वो अपना एक कीमती वक्त निकाल कर हमारे बीच में आए। देखिए, the diary of West Bengal एक सच्ची घटना के ऊपर आधारित फिल्म है। आठ अक्टूबर दो हज़ार एक में हमारे पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में सिराजगंज एक जगह है, वहां एक घटना घटी और वो दबा दी गई। लेकिन उसके बाद जब छोटे छोटे मीडियाज ने और छोटे लोकल न्यूज़पेपर्स ने उसको वायरल किया तो वो दुनिया की एक दर्दनाक घटना थी। एक अनिल चंद्र का परिवार था सिराजगंज में और उस पर एकाएकी कुछ इस्लामिक कट्टरपंथी जिहादियों ने हमला किया काफिर कहकर, और उनकी एक चौदह साल की बेटी थी जिसका पूर्णिमा नाम था। उस चौदह साल की बेटी के साथ में सामूहिक बलात्कार किया गया और वो ऐसा दर्दनाक बलात्कार था अब सोचिए, एक मां के सामने चौदह साल की बेटी के साथ में इस तरह की हैवानियत, और मां ने जो उस वक्त चिल्लाकर दर्द भरी आवाज उन दरिंदों को दी, वो पेपर की कटिंग बना और वही सबसे ज्यादा वायरल हुआ, जिसमें उसने कहा, अब्दुल अली एक एक करके करो वरना मर जाएगी मेरी बच्ची। ये बहुत दर्दनाक अल्फाज थे एक मां के लिए, अपनी बच्ची की जिंदगी को बचाने के लिए। और उस घटना ने बांग्लादेश सहित जहां जहां वो चीज वायरल हुई उसको झंझोड़ के रख दिया। और इस घटना का जिक्र तस्लीमा नसीम जी ने अपनी किताब लज्जा में भी किया है। और उस किताब की ही वजह से कट्टरपंथियों ने, इस्लामिक जिहादियों ने तस्लीमा नसीम को बांग्लादेश में रहने नहीं दिया। वो अपनी जान बचाकर भागी, क्योंकि उस घटना का उन्हीं ने पूरा विवरण जो था वो अपनी किताब में किया था। हमारी फिल्म की स्टोरी यहीं से शुरू होती है और उसमें से एक लड़की उसी परिवार की जो वहां से बच जाती है, वो हिंदुस्तान आती है, ये मानते हुए कि हिंदुस्तान में हिंदुओं के लिए एक ये सुरक्षित स्थान है। वो जाएगी और इस घटना के लिए यहाँ के देश के प्रधानमंत्री से मिलेगी और ह्यूमन राइट्स से मिलेगी और अपनी आवाज बुलंद करेगी। लेकिन बदकिस्मती के साथ में वो रोहिंग्यास जो वहां पर इनलीगल आते थे, देखिए एक रोहिंग्या एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे देश के लिए, और ये घुसपैठिए जो हमारे यहाँ आते हैं ये पूरे देश में फैल जाते हैं, हमारे आपके बीच में फैल जाते हैं, और इनका मकसद सिर्फ जिहाद है, गजवाए हिंद है। ये अपने मकसद के तहत आते हैं। लेकिन खेद के साथ ये भी कहना जरूरी है कि पश्चिम बंगाल की हुकूमत जो उनके लिए भारत में घुसपैठ करने के रास्ते खोलती है और खाली रास्ते खो, ना खोलते हुए उनके लिए हिंदुस्तानी फर्जी आईडीज भी बनवाती है और आईडीज बनवाकर उनकी पहचान बनवाकर उनको देश में जगह जगह स्टैब्लिश कर दिया जाता है।
ये बहुत बड़ा फैक्टर है हमारी फिल्म का। देखिए, इससे पहले भी हमने राम की जन्मभूमि बनाई, उसमें हमने अयोध्या के इशू को उठाया, और ये the diary of West Bengal Rohingya कट्टरपंथियों की उस साजिश को बेनकाब करती है, उनकी घुसपैठ को हमने दिखाया है बगैर पश्चिम बंगाल की हुकूमत से डरे हुए, क्योंकि अगर रोहिंग्या की बात आएगी तो ममता बनर्जी की बात जरूर की जाएगी, क्योंकि मौजूदा हाल में इस वक्त ममता बनर्जी ही पश्चिम बंगाल की हुकूमत की सरबराह है। तो हमने बगैर डरे इस फिल्म में उन सारे पहलुओं के ऊपर से पर्दा उठाया है और किस तरह से उस लड़की की जर्नी है, कैसे रोहिंग्याज उसको परेशान करते हैं और बंगाल के हालात इस वक्त क्या है और पहले क्या थे और किस तरह बंगाल के हालात कभी अच्छे नहीं हुए, हमेशा से वहां आज जिहादियों का एक बहुत बड़ा अड्डा है पश्चिम बंगाल। वहां की मुख्यमंत्री के संरक्षण में, उनकी सपोर्ट से वहां बड़ी बड़ी आबादियां बसी हुई, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा वोट बैंक है। इस वोट बैंक के चलते अगर पश्चिम बंगाल की हुकूमत पूरे देश को खतरे में डाल रही है तो इन सारी चीजों से पर्दा उठाना बेहद जरूरी था। इसलिए इस मिशन को हम लेकर आगे बढ़े। सनोज भाई जो हमारे डायरेक्टर हैं, बहुत बड़ी इसमें इनकी मेहनत है, इनकी रिसर्च है, क्योंकि हर जगह इनका जाना, सारी ह्यूमन राइट्स से सारे कलेक्शंस करना, फिर स्टोरी तैयार करना, फिर लिखना, ये बहुत बड़ा टास्क था जो सनोज मिश्रा डायरेक्टर जो हमारी फिल्म के उन्हीं ने कबूल किया। और तीस अगस्त को हम ये फिल्म रिलीज करने जा रहे हैं फाइनली। और पूरा देश रोहिंग्यास के इशू को जानना चाहता है, पूरा देश चाहता है कि पश्चिम बंगाल में किस तरह से आज हिंदू जो बहुसंख्यक है वो पश्चिम बंगाल छोड़ने पर आमादा हो रहा है। पूरा देश ये जानना चाहता है कि उनके साथ ऐसा जुल्म, जाती भेदभाव क्यों हो रहा है, क्यों पश्चिम बंगाल दूसरा कश्मीर बनने की कगार पर आ गया है। ये बहुत बड़ा सवाल है। और हमारी फिल्म को सेंसर भी मिल चुका है। हमारी फिल्म में जितने आर्टिस्ट ने कैरेक्टर निभाए हैं वो सारे कैरेक्टर अपने में अनमोल हैं। उन्हीं ने उस दर्द को समझा है और अपने कैरेक्टरों में उसको उभारने की कोशिश की है। मैं सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि पूरा देश जानना चाहता है कि बंगाल की असलियत क्या है, पूरा देश जानना चाहता है ममता बनर्जी की वोटों की राजनीति क्या है जिसमें पूरा देश खतरे में कभी ना कभी पड़ सकता है, रोहिंग्या जिहाद क्या है, लव जिहाद क्या है और इस्लामिक जिहाद क्या है, इस पर से हमने बखूबी पर्दा उठाया है। मैं फिर आप लोगों का एक शुक्रिया अदा करते हुए मैं अपने एंकर साहब से कहता हूं कि वो आगे की प्रोसीडिंग शुरू करें। शुक्रिया।
पहली बात तो धन्यवाद जितेंद्र सर, जो कहानी आपने हमारे साथ साझा की है, मतलब सच में वो रूह दहलाने वाली कहानी है। और ये सुनने के बाद हम सब वेट नहीं कर पा रहे हैं तीस अगस्त की, जब ये फिल्म सच में बड़े पर्दे पे आएगी। I am sure we all are equally excited to see this story, this narrative on seventy M M. इसी के साथ एक और कहानी जो है जिसको सुनने के बाद आपकी रूह कांप जाएगी, because क्या कुछ फेस किया है यहाँ पे हमारे, सॉरी ये सब हमारे हवा का झोंका बीच में आ रहा है, मगर जो कुछ फेस किया है यहाँ पे और जो स्ट्रगल्स रही हैं you know while filming the Diary of West Bengal, ladies and gentleman, वो बताएंगे captain of the ship, the director Sanoj Mishra ji sir, क्योंकि जो कहानी आपने हमें सुनाई है वो सुनने के बाद आ, आ, सच में किसी की भी रूह कांप जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद अभिनंदन जी, सभी का अभिनंदन है और आपको।
धन्यवाद सर।
जैसा कि भाई साहब ने मुझे बताया, सबको बताया, मेरे बड़े भैया श्री वसीम रिज़वी साहब, जिनके बारे में दो ही शब्द कहना चाहूँगा कि मैं इनको यही मानता हूं कि दुनिया में सबसे सच बोलने वाले इकलौते इंसान हैं, जिन्होंने तमाम मुश्किलों, तमाम दवाओं के बावजूद भी सच बोलना बंद नहीं किया। वो सच जो हर आदमी जानता है लेकिन बोल नहीं सकता, दुनिया के इकलौते इंसान है। इसके अब इनके बारे में कुछ नहीं कहूंगा क्योंकि ये इतनी बड़ी शख्सियत हैं अपने आप में। इन्होंने इतना त्याग किया है, इन्होंने इतना कुर्बानियां दी हैं इस देश के लिए और खास तौर पर समाज के लिए। समाज किसी एक धर्म या विशेष जाति को लेकर नहीं कह सकते, समाज सबसे मिलकर बनता है और उस समाज की भलाई के लिए इन्होंने जो भी काम किया अभी तक, चाहे फिल्म के माध्यम से रहा हो, चाहे सोशल सर्विसेज के माध्यम से रहा हो, वैसा कोई दूसरा इंसान अभी तक धरती पे नहीं आया।
आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने सबसे पहले इंसानियत की बात रखी कि इंसान को धर्म के बजाय इंसानियत से पहचाना जाए, और जो धर्म काट देने में, मार देने में, खून कर देने वाली बात करता है, उस धर्म के बारे में इन्होंने सबसे पहले सवालात उठाए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। हम फिल्म पर आते हैं। खैर, ये तो मैंने रिजवी साहब के बारे में चंद अल्फाज आपके सामने रखे। आ, फिल्म की जो बातचीत रही उसमें हमारे लिए प्रेरणा भी भाई साहब ही थे। हमारी भाई साहब से बातचीत हुई और फिर एक, चूंकि मैं पिछले तीस बत्तीस सालों से इंडस्ट्री में आप सब लोगों के बीच काम कर रहा हूँ और कई सारी फिल्में बनाई, सस्पेंस थ्रिलर, एक बंगले के अंदर जा रहे हैं लोग मर रहे हैं बारी बारी से करके, ऐसी कई सारी फिल्में मैंने की। उसके बाद इन सब चीज़ों से मेरा दिमाग उलझ गया। मुझे लगा ये तो भेड़ चाल है, इस भेड़ चाल से अलग निकल कर कुछ काम करना चाहिए मुझे, कुछ देश के लिए, समाज के लिए। पैसा वही लगता है, संसाधन वही लगते हैं, चीजें वही लगती हैं, लेकिन रिजल्ट्स वही भीड़ में खड़े हो जाने वाली होती हैं। जहां पर हर साल बारह हजार फिल्में बनती हैं, उसमें एक आपकी भी रहती है। इस मकसद को लेकर और दूसरी बात है कि कुछ सिनेमा के माध्यम से ही सही मैं समाज के लिए और देश के लिए अगर कुछ कर पाऊं तो मेरे लिए सौभाग्य होगा। तो मैंने एक मैं गया हुआ था, सिलीगुड़ी फिल्म फेस्टिवल था, उसमें मुझे जज बतौर बुलाया गया था और वहां से फिर मुझे लोग घुमाने के लिए बॉर्डर साइड लेके गए और वहां की थोड़ा सिस्टम को मैंने समझा, कैसे लोग कहाँ से आना जाना होता है लोगों का। तो काफी ऐसी जानकारी मुझे वहाँ हासिल हुई जो मैं सिर्फ मीडिया में रहकर या मुंबई में रहकर नहीं जान सकता था। और मैंने अपना आने का प्रोग्राम वहाँ कैंसिल कर दिया और मैं सिलीगुड़ी में रुक गया कई दिनों तक। काफी चीजें मैंने वहां समझी जो कि बॉर्डर वहां से कुछ साठ सत्तर किलोमीटर की दूर था। किस तरह से घुसपैठिए आते हैं और बॉर्डर एरिया में कितने ज्यादा उनकी पॉपुलेशन हो गई है, उनको सरकार किस तरह से बसाती है, वहां पर क्या उनको सुविधाएं दी जाती है, किस लिए रखा जाता है। आने से सबसे पहले उनको वोटर I D हाथ में थमाई जाती है ताकि वो सबसे पहले वोट दें, और किसको वोट दें आप सबको पता है। तो ये जो सिस्टम चला है एक, जब मैं कह रहा हूं देश का बंटवारा हो गया, अलग अलग हिसाब से लोगों ने अपने अपने हिस्से बांट लिए, तो हमारी देश की जो जनता है उसका संसाधन हमारे देश के लोगों के लिए होना चाहिए। यहाँ पर घुसपैठियों के जो घुसपैठिए बाहर से आते हैं, जो क्रिमिनल हैं, जो बर्मा में लोगों को मारकर, सैनिकों को मारकर भाग रहे लोग वहां से, वो हमारे यहाँ शरण लेते हैं और सरकार उनको प्रश्रय देती है, सुविधाएं देती है। और उस बीच में जो एक आम इंसान है, आम नागरिक कैसे पिसता है, वो हमारी फिल्म की कहानी है। इस फिल्म के जरिए ज्वलंत मुद्दों को उठाने की कोशिश की गई है और मुझे लगता है जब आप फिल्म देखेंगे तो आप ये नहीं कह सकते कि प्रोपोगंडा फिल्म है। जैसे लोग बोलते हैं प्रोपोगंडा पिक्चर एक और आ रही है, तो प्रोपोगंडा फिल्म नहीं है। और अगर ये प्रोपोगंडा फिल्म है तो मैं ये कहूंगा कि ऐसी फिल्में ही हमेशा बननी चाहिए। अगर सच बोलने को प्रोपोगंडा कहा जाएगा तो ये प्रोपोगंडा चलता रहना चाहिए और ये प्रोपोगंडा हमारे लिए गौरव की बात होनी चाहिए, क्योंकि सच बोलने की बात जहां पर आती है वहां पर बहुत सारे लोग अपने घरों में ऐशो आराम के लिए निकल जाते हैं, सड़कों पर कोई नहीं उतरता।
तो ये एक फिल्म नहीं, एक आंदोलन है पूरे देश के लिए, बंगाल के लिए, जो हमारी टीम ने सब ने मेहनत करके इसको आज रिलीज तक लेकर आए हैं। जब मैंने फिल्म शुरू की थी उस वक्त हमने सोचा भी नहीं था कि एक दिन में फिल्म रिलीज भी होगी, क्योंकि इतनी सारी मुश्किलें थी, इतने सारे प्रॉब्लम्स थे। अगर ये फिल्म कल को सफल रहेगी तो मैं जरूर आपसे वो बातें शेयर करना चाहूंगा। फिलहाल अभी इतना ही कहूंगा कि आप सब लोग मीडिया बंधुओं से अनुरोध है कि फिल्म तो हमने बना दी है और फिल्म रिलीज होने के कगार पर आ गई है। तीस तारीख को रिलीज हो रही है फिल्म। अब ये फिल्म जनता जनार्दन तक कैसे पहुंचती है वो आपकी जिम्मेदारी है। मैंने अपना काम, हमारी टीम ने अपना काम बड़ी ईमानदारी और बड़ी बेबाकी से किया है। इसके अलावा मेरे पास और अब शब्द नहीं है क्योंकि ये बहुत भावुक पल है। धन्यवाद। भाई साहब कुछ बोलना।
बाखूबी सनोज जी ने बहुत ही बेहतरीन बात कही और बहुत गहरी बात कही है और तीस अगस्त का I am sure हम सबको इंतजार है जो नैरेटिव आपने हमें दिया है। जी
अभिनंदन जी, मैं चाहता हूं कि सनोज जी टीम के जो हमारे और कलाकार हैं उनका परिचय मीडिया के सामने बारी बारी से दे दें।
जी बहुत अच्छा लग रहा है, हमारे बहुत प्रिय मित्र भी हैं आप ये अर्जुन। और पहली बात, जब आपको ये फिल्म दी गई थी और एज ए डेब्यू जब आपको पता चला कि the Dairy of West Bengal के साथ आप you know इस इंडस्ट्री में पहला कदम रख रहे हैं, so what was your reaction? And because Krishna Abhishek, the very well known comedian you know from Kapil Sharma show, is your family, is your brother, और वो हमेशा से कॉमेडी uh, टाइमिंग के लिए जाना जाते हैं। और ऐसे में जब आपने इस इंडस्ट्री में कदम रखे हैं तो स्ट्रेट अवे वो फिल्म जो मच एंटिसिपेटेड फिल्म है the diary of West Bengal, उसके साथ आपने शुरुआत की। तो share about your journey, character and this step that you have taken.
Hello everyone, my name is Yajur, जैसे अभिनंदन ने बताया, and hi to you and everyone for the media for coming, and thank you so much Saroj sir, Waseem sir for considering me for this role. तो जैसे कि आप लोगों ने uh, अभिनंदन ने पूछा कि मेरे को ये फिल्म जब ऑफर हुई तो मेरा रिएक्शन क्या था, तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि मेरी जर्नी स्टार्ट हुई, uh, मैं दिल्ली में अपनी स्टडीज़ कर रहा कर रहा था। I am an architect by qualification और अलॉन्ग साइड मैंने थिएटर ज्वाइन किया। मैंने पाँच साल थिएटर करा है श्री राम में, इंदु आर्ट मंडी थिएटर में, मैंने मंडी हाउस में बहुत सारे थिएटर ग्रुप्स करे हैं और साथ साथ मैंने अपना डांसिंग भी सीखा, मैंने मार्शल आर्ट्स भी सीखा, मैं ब्लैक बेल्ट, तो क्योंकि there is no fix book for becoming an actor, तो मैंने सब कुछ करा ट्रेनिंग। और then I came to Mumbai and I gave auditions and everything. Saroj sir मेरे को मिले और सरोज सर को भी मैंने ऑडिशन दिया था तो उसके बाद जब मेरे को एक्चुअली जब मेरी फैमिली में है गोविंदा जी, कृष्णा, अच्छे एक्टर्स, मतलब मैं क्या बोलूँ, बट मेरा जो जॉनर है वो हमेशा रियलिस्टिक क्यों रहा है, क्योंकि I was always connected with theatre. तो जब मैंने थिएटर किया तो मेरे को काफ़ी, मैंने प्रेमचंद जी के प्लेस करे, बहुत सारे प्लेस करे, तो मेरे को हमेशा से रियलिस्टिक सिनेमा के तरफ इंक्लिनेशन थी। तो ये फिल्म uh, मेरी डेब्यू फिल्म है और एज पर my liking, तो I guess definitely I opted and said definitely I do this film.
क्या बात है याजुर, बहुत बेहतरीन जर्नी तुम्हारी रही है और बाकायदा ऑडिशन देके आए हो। सनोज जी के मामले में मान सकता हूं कि वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, उनको ऑडिशन चाहिए, लुक फिट चाहिए, तो वही आप इस किरदार में आएंगे। मगर क्योंकि ये फिल्म जो है कंट्रोवर्सी में रही है और ऐसा सब्जेक्ट है, the story that needs to be told, that needs to be seen. Controversy की बात की है, of course you know you belong to a family जिसमें गोविंदा साहब का नाम जुड़ा है, जिसमें कृष्णा अभिषेक का नाम जुड़ा है। तो ऐसे में because you know you enter the tinsel town, Bollywood town, nepotism को लेके बातें होती रही हैं, अब आप आए हैं तो आगे भी बातें होंगी। So Yajur, what's your take on that?
So like nepotism के ऊपर मैं एक चीज़ क्लियर आउट करना चाहता हूँ कि जैसे मैंने बताया, सर ने ऑडिशन लिया, मैंने अभी पिछले तीन साल से मैं I am shooting, ये मेरी फर्स्ट फिल्म रिलीज़ है, मेरे बहुत सारे गाने रिलीज़ हो चुके हैं और मेरी वेब सीरीज़ भी हो चुकी है। अब मेरी इस साल और दो फिल्म रिलीज़ हो रही हैं, बड़ी फिल्म्स हैं, और सब में आपको एक I always opt for subject oriented where character is the lead. So मैंने हर जगह ऑडिशन दिया है, बिना ऑडिशन के लिए मेरे को किसी डायरेक्ट कॉन्टैक्ट पे कोई काम नहीं मिला है, मैंने हर जगह ऑडिशन दिया है। और रही बात नेपोटिज्म की, मतलब बेनिफिट क्या है कि ऑब्वियसली मैं बचपन से इस लाइन से जुड़ा हुआ हूँ, मैं शूट्स पे जाता था, मैंने लाइव प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत मिली है। वो होने के बाद भी मैंने सारी ट्रेनिंग इसलिए ली क्योंकि मुझे पता है उसकी नेसेसिटी क्या है। अगर आपको इंडस्ट्री में एक बार काम मिल भी जाएगा, लेकिन ऑडियंस तो आपको कैमरे में मुझे परफॉर्म करना है। I don't think so कि वो कृष्णा परफॉर्म करें या गोविंदा जी, मुझे परफॉर्म करना है, तो मुझे उसके लिए ट्रेनिंग करनी थी और मैंने पूरी ट्रेनिंग लेकर आया हूँ मैं यहाँ पे। तो I guess hard work is the key to success. और बाकी ठीक है, थोड़ा बेनिफिट ज़रूर मिलता है कि हाँ आप, आपको नॉलेज रहती है, आपने शूट्स देखे हैं तो you are connected, बस that is the benefit which I get and I always get support from family and I guess और एवरी फैमिली सपोर्ट्स, मतलब हर फैमिली को कौन नहीं सपोर्ट करेगा।
Absolutely. और फैमिली,
या बट मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ, काम मैंने अपने दम पे लिया है, ऑडिशंस दे दे के लिया है,
ये चीज की तो मैं भी गारंटी दे सकता हूँ क्योंकि मैंने खुद देखा है <laughs> मैंने खुद देखा है इनको ऑडिशन देते हुए।
क्योंकि आप भी एक्टर हैं।
कुछ ऑडिशन तो मैंने याजुर के बनाए हैं।
या
तो of course you know family की बात की है, Krishna Abhishek is your family, तो उनके कुछ सुझाव थे यहाँ पे एंट्री करने से पहले?
Entry करने से पहले आ, हमें ऑब्वियसली गाइड तो किया एज अ बिग ब्रदर, हमेशा गाइड किया कि काफ़ी कि हम मैं जब दिल्ली रहता था उसके शोज़ वगैरह होते थे, वो दिल्ली आता।
Stupendous in the trailer of the Diary of West Bengal and uh, हम सबको ट्रेलर, आपके ट्रेलर तो खैर अभी हमने देखा नहीं, जो हम ग्यारह अगस्त को देखने वाले हैं, जो चित्रकूट में लॉन्च होगा।
Thank you so much.
टीजर में आप बहुत बेहतरीन लग रही हैं और गानों में तो माशाल्लाह। आपका क्या रिएक्शन है एंड फर्स्ट रिएक्शन when जब आपको ये स्टोरी सुनाई गई थी, ये टॉपिक बताया गया था, so what was going on in Arshin's mind that time?
Um, well, um, hi everyone. Thank you so much for coming here. Uh, well, मेरा नाम अर्शिन मेहता है एंड uh, जब मेरे सामने सनोज सर, वसीम जी ये मूवी लेके आए थे, uh, I frankly saying was a bit nervous. I didn't know कि whether I should do this movie or not. But जब मैंने पूरी कहानी सुनी एंड uh, मैं काफ़ी डिटेल में गई, मैंने पढ़ा, मैंने रियलाइज़ किया कि ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जो ऑडियंस, जो दुनिया को पता होनी चाहिए और एक एक्टर के सामने ऐसी स्टोरी आना it's very rare. And uh, मुझे काफ़ी खुशी हुई and I am so much grateful कि सनोज सर और वसीम जी ने मुझे ये प्रोजेक्ट के लिए चुना। एंड uh, ये जो कैरेक्टर है, जैसे मैंने इसको रियलिटी में ऑन ट्रू बेसिस में उसे दिखाया है मूवी में, I think we all worked very hard for it. So I am very glad कि मेरे सामने ये मूवी आई। मैंने काफ़ी प्रोजेक्ट्स किए हैं, पर ऐसा कैरेक्टर मिलना बहुत मुश्किल होता है एक एक्टर के लिए, आना भी और करना भी। So I am very glad that I got this character and I could give hundred percent justice to it.
So कुछ ऐसी चीज़ जो शूट के दौरान आपको बहुत मज़ेदार लगी, इंटरेस्टिंग लगी, जो सीखने को मिला, if you could share some sneak peeks from the shooting sites.
Yes, uh, there was a lot of knowledge on Hindu uh, and other things which I gained throughout the story, and other things like uh, जो actual में लोगों के साथ क्या हो रहा है। मैंने काफ़ी YouTube videos काफ़ी पढ़ा and uh, I didn't know कि actual में reality में बंगाल में क्या हो रहा है, बांग्लादेश में क्या हो रहा है, because we are so conserved in our city only, हमारे मुंबई में, हमारे होम टाउन में। So knowing something coming from a different state and something like that and portraying in front of the audience for the whole world to see is, is very rare. तो uh, मुझे काफ़ी नॉलेज मिली, जो भी हमारे मूवी uh, में जो भी मैंने uh, दिखाया है, पोर्ट्रे किया है एक हिंदू ब्राह्मण लड़की को, वो सब मैंने काफ़ी सीखा।
वाह, वेरी इंटरेस्टिंग। और uh, हम जल्दी देखना चाहेंगे इस फिल्म को तीस अगस्त को। और उसके साथ साथ देखिए, सनोज सर की फिल्म हो, वसीम रिज़वी जी की फिल्म हो, तो सिर्फ हीरो हीरोइन नहीं, हर एक किरदार को उतना ही महत्व दिया जाता है जितना कि हीरो, जैसे कि बहुत ज़रूरी होता है हर एक फिल्म में। तो इसी के साथ सनोज सर, मैं चाहूँगा कि जो बाकी के हमारे फिल्म के पिलर्स हैं, जो बाकी की स्टार कास्ट है, कास्ट क्रू है, जो फिल्म को और भी स्ट्रांग बनाते हैं, आप प्लीज़ उनको मंच पे बुलाएं।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, सबसे पहले मैं इस फिल्म की वन ऑफ
समाज पर, आम लोगों पर इस तरह की जब फिल्में बनती हैं, मान लो कि बहुत हिट हो जाए तो कहीं ना कहीं एक डर लगा होता है कि जो समाज में कहीं दंगे ना फैल जाए, कोई इसका गलत इम्पैक्ट ना हो, मैसेज भी ठीक से जाए और जो मोटिव है, जो इंटेंशन है वो भी पूरा हो। इस बात की आपने कितना ध्यान रखा है?
देखिए, हमारी फिल्म आने से पहले ऐसा नहीं है कि दंगे नहीं होते हों। दंगे फसाद तो जब कट्टरता या किसी तरह का कोई क्लैश होगा तो दंगे फसाद होते हैं, लेकिन हमने फिल्म में बैलेंस रखा है। फिल्म में हमने असलियत भी दिखाई है और कम्युनिटी को बैलेंस भी रखा है, लेकिन बोल्डली दिखाना, देखिए ये फिल्म नेशनल इश्यूज हैं, हमारी भारत की सुरक्षा को दृष्टि में रखते हुए इस तरह से बनाई गई है कि हम अपने इश्यूज को देखिए, ये भी ज़रूरी है कि ऐसे इश्यूज जहां पर बहुत कुछ हो रहा हो और पब्लिक के सामने नहीं आ रहा हो, उनको भी एक्सपोज करना भी बहुत ज़रूरी है। और फिल्मी प्लेटफॉर्म एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से हम अपनी बात ईज़िली लोगों तक पहुंचा सकते हैं, लेकिन हाँ, उसको पहुंचाने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि किसी तरह का कोई फसाद ना हो, किसी तरह के कोई दंगे ना हो, या किसी रिलीजन को हिट ना करता हो, उनकी धार्मिक आस्थाओं को हिट ना करता हो। इन सारी चीज़ों का ख्याल रखते हुए हमने किया है। लेकिन अगर ये कहा जाए कि हम गजवाए हिंद पर पर्दा डाल देंगे, अगर ये कहा जाए कि हम जिहाद के ऊपर पर्दा डाल देंगे, ये कहा जाए कि हम इस्लामिक कट्टरता के ऊपर पर्दा डाल देंगे, तो हम समझते हैं कि इस पर पर्दा नहीं डालना चाहिए, इसको एक्सपोज करना चाहिए ताकि लोग बातों को समझें। और जो इस तरह की नफरत फैलाने की गतिविधियां भी इस देश में चलती हैं, वो भी इस बात को समझें कि वो एक्सपोज हो रही हैं, वो भी समझें ताकि वो भी अपनी एक्टिविटीज़ को कम, उनकी जब एक्सपोज होगा तो उनमें कमज़ोरी पैदा होगी, और जब कमज़ोरी पैदा होगी तो हमारा देश सुरक्षित होगा और ये सारी चीज़ें हमारे देश से ख़त्म हो जाएं, जाति धर्म की जो भेदभाव है ये ख़त्म हो जाए। देश में सब एक साथ और सुकून के साथ रहना चाहते हैं, लेकिन फैलती हुई नफरतों को एक्सपोज करना भी ज़रूरी है।
हर इंसान का एक अपना नज़रिया होता है, आपका एक अपना नज़रिया है।
आपको कभी ये डर नहीं सताता कि मैं इतने लोगों के विरुद्ध जाता हूँ, शायद ये फिल्म रिलीज के बाद किसी एक तबके की भावनाओं को आहत भी पहुंचे, किसी तरह के फतवे भी निकले, उस चीज़ के लिए आप किस तरह से तैयार हैं?
देखिए, आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि मैंने जो चीज़ भी देश के हित में अपनी बात को उठाया है, तो कट्टरपंथी जो हमारी दे हमारी बातों से हमसे नाराज़ होते हैं, तो उन्हीं ने मेरे सर काटने के फतवे पहले ही से दे चुके हैं। ये कहाँ तक जायज़ है कि अगर आदमी अपनी बात रखे तो उसका सर काटने का फतवा दे दिया जाए। पाँच करोड़ रुपए तक का इनाम मेरे सर के ऊपर रखा गया है, मेरी ज़बान काटने पर इनाम रखा गया है। ये सारे इनामात मेडल की तरह से हम पर पहले ही चिपकाए जा चुके हैं। हमारी गलती सिर्फ इतनी है कि मैंने सच बोलने की कोशिश की। उन नफ़रतों की जो आ, वो नफ़रतें जो इस देश को कहीं ना कहीं नुकसान, आम मुसलमान इसमें इन्वॉल्व नहीं है। होता यह है कि करता एक है, कहा सबको जाता है। तो जो कर रहे हैं उनको एक्सपोज करना ये हमारे देश के मुसलमानों के हित में भी है कि वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है। लेकिन ऐसी विदेशी ताकतें, ऐसी विदेशी मानसिकताएं जो हमारे देश के अंदर सरकारी सपोर्ट से, या हम यूं मान लें कि west bengal में जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है टी एम सी की, उसके सपोर्ट से अपनी जड़ों को मजबूत कर रही है, तो हमारे देश के लिए खतरा है और देश के साथ साथ में भाईचारे के लिए खतरा है। तो इस चीज को अगर इसके लिए हमको और भी कोई खमियाजा भुगतना पड़े, मेरी जान भी चली जाए, तो मैं इस संघर्ष में, मेरा संघर्ष जारी है, मैं उससे पीछे नहीं हटता।
हेलो हेलो, अ, मेरा प्रश्न सनोज जी से है। सर अ, सर पहली बात तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ऐसी पिक्चर बनाई और ये एक रियली आई ओपनिंग है हम सब हिंदुस्तानियों के लिए। तो मेरा ये सवाल था कि आपको इस जब भी मूवी आपने अ, कहा था कि आप रुक गए थे थोड़े दिन वहाँ पर, पूरा हर चीज़ का आपने मुआयना किया और कहीं तो ऐसा होगा कि वहीं पर वहाँ पर भी आपको डर भी लगा रहेगा, जब भी आप जब इंस्टीट्यूशन करते हो तो लोगों को तो पता चलता है ना आप किस मकसद से उसको कर रहे हो, तो ऐसा कुछ अनुभव हुआ था कि आप बता सकते हो?
जी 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 बिल्कुल। ऐसे अनुभव के बारे में जो आपने जैसे कहा, तो चूंकि मैं जब <clears throat> study के लिए जैसे गया हूँ तो मैं अपनी तैयारी के साथ जाता था, आम पब्लिक में घुल मिल गया, छोटे से होटल में रह गया, छोटे से होटल में खाना खाया, इधर उधर घूमने टहले, लोगों से बातचीत किया। वो चूंकि अकेला रहता था इसलिए मैं अपने आप को सुरक्षित कर लेता था। असल चैलेंज मेरे लिए तब हुआ जब मैं शूटिंग करने के लिए पूरी यूनिट लेकर बंगाल पहुंचा।
वो ज़्यादा चैलेंजिंग था, क्योंकि west bengal पहले से ही एफ I R दर्ज कर चुकी थी हम लोगों के ऊपर, और फिल्म बगैर बंगाल के पूरी नहीं हो सकती थी। उस फिल्म को उस हालात में पूरी करना जहां पर आपकी हंड्रेड परसेंट आबादी बांग्लादेशी लोगों से भरी हुई हो, वहां पर शूटिंग करना ये बहुत बड़ा चैलेंज था। और ये इस पर बड़ी अच्छी एक फिल्म बन सकती है, सस्पेंस थ्रिलर, कि किस तरह से हम लोगों ने वहाँ पर और कैसे कैसे हमारे कलाकारों ने डेयरिंग के साथ जो हम प्लानिंग करते थे रात में होटल में, उसके बाद अगले दिन उसको एग्जीक्यूट किया जाता था। कुछ लोग बीच बीच में गड़बड़ भी करते थे, तो वो सब चीज़ें भी संभालना बड़ा एक चैलेंजिंग था। और जहाँ तक रही डर की बात, तो आप सोचिए सुंदरबन जैसी जगह जहाँ पर हमारे पास बहुत कम संसाधन थे, लोग थे ज़्यादा, छः दिन आठ दिन का शूट करना, पता नहीं किसको टाइगर कब उठा ले जाए, सांप किसको काट ले, कौन सा इंसिडेंट हो जाए वहाँ पे किसी के साथ, क्योंकि वो जानवरों से भरा हुआ जंगल है पूरा और इंसान नाम की चीज़ वहाँ पर आपको सैकड़ों किलोमीटर तक नहीं मिलेगी। तो वो भी एक बहुत बड़ा अपने आप में टास्क था और हम सब लोगों ने उसको मिलकर पूरा किया। जैसे हमारे एक्टर्स लोगों ने हमको बहुत, एक्टरों ने सारे ने बहुत सपोर्ट किया, क्योंकि वैनिटी वैन भी तो एक डेढ़ किलोमीटर दूर रहती थी, तो कपड़े चेंज करने जाना, फ्रेश होने जाना, बहुत सारी मानवीय जो चीज़ें होती हैं, इंसानी चीज़ों के लिए भी हमें बहुत सारे स्ट्रगल करने पड़ते थे। और उस बीच ये डर बना रहता था कहीं राज न खुल जाए तो हम लोग यहीं से यहीं निपट जाएं। और जिस वक्त मैं यूनिट लेकर निकला था तो मुझे ये ऐसा लगा था कि मैं बहुत गलत करने जा रहा हूँ, अपने साथ साथ में करीब सत्तर अस्सी लोगों की और जान जोखिम में डाल रहा हूँ। लेकिन सब लोगों के इरादे बहुत नेक थे और चीज़ें बड़ी अच्छी हुई। धीरे धीरे करके हम लोगों ने फिल्म को पूरा किया, टास्क को पूरा किया। Thank you.
क्या बात है सर।